तो बच्चो आज का टोपिक है आपका most important preparation चल रही बच्चो primary amide की उसमें है by hopman degradation of primary amide यहाँ पर हम primary amide का क्या करेंगे degradation करेंगे तो क्या हमें मिलेगी बच्चो primary amide एक name reaction है और most important है इस unit में सबसे ज़ाद important topic है बच्चो यह तो आप देख लो किस तरीके से होती है यह आपकी primary याणि one degree amide है ठीक है इसकी reaction हम करेंगे potassium या sodium hydroxide जो की aqueous भी हो सकता है और alcoholic भी और साथ में लेंगे bromine ठीक है तो इसमें क्या होगा बच्चो जैसे हमने बताए degradation होगा इसमें एक carbon less हो जागा तो इसमें बढ़ेगा rnh2 primary amide one degree amide बढ़ेगी बच्चो पलस k2 co3 पलस kbr और पलस co water ठीक है तो आप यह देख लो इससे balance भी कर दो कि जब हम जो primary amides है उसकी reaction aqueous potassium iodide और bromine के साथ करेंगे तो primary amides जो हमारा main product है वो form होगा साथ में कुछ by product भी बनते हैं potassium carbonate potassium bromide और water ठीक है बच्चो सब बच्चे note करते रहें इस तरीके से reaction complete होगी अब एक्जाम पर ले लें इसका आप आर की जगे कुछ भी ले सकते हो CS 3 CH2 CO NH2 ले लिया हमने ठीक है अब जो balance हो रहा है अब से तो आप जो करते हो लिख होगी वो उतने numbers में balance होगा आप कितने भी carbon ले लो एक carbon इसमें less हो जगा अधिनमाइन बनागा पलस के टो सी ओ धरी पलस टू के बियार पलस टू है ठीक है बच्चो सबी बच्चे स्क्रीन सोट ले ले लिख ले तो यह था आपका बच्चो हम एरोमेटिक रिंग भी लेने जा रहे है अभी सभी बच्चो को दिख रहा होगा प्रोपर अब पूरी तरीके से दिख रहा होगा वाटर का मोलेक्यूल भी यह प्राइमरी अमाइन्स आपके बन की प्रोटेश्यम कार्बोनेट प्रोटेश्यम ब्रोमाइड और वोटर ठेक है सबी बच्चे नोट कर ले अगर हम बेंजामाइड भी लें सी ओ एनच टू बेंजामाइड पलस इतने से ही आपको रियक्शन करानी है एक्वस ठीक है सेम प्रोसेस रहेगा उसमें कोई चेंज नहीं होना अनिलेन या बेंजामाइड आपको बन गया या बेंजामाइड भी हम इसे कह सकते हैं के टू सी ओ थरी बन गया पलस टू के भी आर बन गया बच्चो और पलस टू एच टू बन गया सभी बच्चे स्क्रीन सोट ले ले तो इस तरीके से आपने देख्या डिग्रेडेशन का मतलब क्या है देखो यह वाड़ी यह वाड़ा जो कार्बन है इस योटू के रूप में बाहर हो जाए यहां ठीक है तो इसे डिग्रेडेशन एक कार्बन लेस होगा इसमें सभी बच्चे ने देख ली होगी अब इसका हम आपको मेकेनिजम बदा रहे बच्चो इसक्रीन सोट ले लो मेकेनिजम देख लो अब इसका हम फिर से कह रहें मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट रियक्सन है बच्चो तो सबसे पहले हम क्या करेंगे प्राइमरी एमाइड्स जो आपका है उसे लिख लो इसे हम मिटा देंगे मेकेनिजम ताकि जगह आपको इस पेस पूरा मिल सके यह आपका एमाइड है बच्चो वन डिग्री एमाइड ठेक है इसकी रियक्सन हम कहीं से कर रहें पोटेशिम आइड उकसाइड से आप इसे इस तरीके से भी लिख सब को या खली ओएच नेगेटिव भी लिख सकते हो मैं पूरा ही लिख दिया इसमें जो सबसे ज़्याद में अगा और जब्च पोजेटिव के रूप में बाहर जा रहा है तो ओ इस नेगेटिव के साथ रियक्ट कराते है नहीं चिंचडिव यह पूजे के रूप में क्या होगा बाहर निकल गया है जो तो नाइट्रोजन पे कैसा चार्ज आ जा जगा बच्चो नेगेटिव चा लिख लोगे ठीक है सभी बच्चों को देख रहा प्रोपर अब इसके बाद क्या होगा अब इसके बाद हम इसमें ब्रोमीन डाल देंगे ब्रोमीन यह अगर सेरिंग के लेक्टोन अपनि और शिफ्ट करती है तो इस पर और इस पर कैसा चार्ज आए पार सली पोजेटिव चार्ज तो ये कहां टेक करगा nitrogen ठीक है इस पर negative charge है तो positive को अपने साथ क्या करगा attach कर लेगा और ये जो negative है ये इसके साथ चली जागी तो minus KBR तो यहां से बाहर हो गया ठीक है दो molecule आपने देख्या बाहर होते है तो एक तो यहीं से हो गया और यहां पर जो बचया आप उसे लिख लोगे इस nitrogen पर negative charge था तो इसी के साथ bromine attach होई बच्चू NHBR ठीक है और ये minus KBR आपका बाहर चले आई गया तो अब देखो अब जो यह process है जैसे अगर हम इस nitrogen को इसी तरीके से hydrogen को यहां लिख ले तो यह सबसे ज़्यादा acid है हमने बताया इसकी वज़े से oxygen अपने और खिंचा का electron तो फिर यह सबसे ज़्यादा acid होने की वज़े से यहां भी hydrogen क्या चले जागा बहर चले जागा जब हम next step में लिखेंगे यहां के ओएच फिर से ठीक है बच्चों तो यह जो ओएच नेगेटिव है यह इसके साथ react करागा ठीक है मैं दिखा दू इसके sharing के लेक्टोन यहां से ठोड़े और फिर से क्या है water के रूप में बाहर चला गया तो जो बचया आप उसे लिखे लो नाइट फजन बचया नाइट फजन पर कैसा चार झें नेगेटिव बिरोमें भी इसके साथ है ठीक है गजेटिव बाहर है इस तरीके से तो अब क्या होगा आपको पता इसमें क्या होता है लिविंग गुरूप होता है ब्रोमीन तो यह तो बाहर जागा असानी से बाहर चला जागा तो यह क्या करागा shift होगे लेक्टोन इधर की हो रहे हो तो bromine तो potassium के साथ पाहर चला गया अब यहाँ पर क्या होगा एक परकार से rearrangement का process चलता है rearrangement का process यह चलागा कि जो यह वाला alkyl group है यह इस nitrogen के साथ attach होगा ठेक है बच्चो किसके साथ attach होगा इसके साथ तो इसकी जो sharing के लेक्टोन है वो कहाँ shift होगे वो इधर shift हो रहे है यहाँ पर तो rearrangement लिखो गया आप यहाँ KBR तो यहाँ से बार चलाए गया rearrangement के बाद यह बन गया फिर हम इसका क्या करेंगे hydrolysis करेंगे क्या करेंगे बच्चो hydrolysis ठीक है अब यहाँ देख लो hydrolysis क्या होगा जब इसके कारबन के sharing के लेक्टोन अपने और खिंचे गए nitrogen ठीक है अगर nitrogen के और shift हो रहे तो इस तरीके से इसके साथ क्या attach हो जागा water का मोली क्योल attach हो जागा यहाँ पे यह इस तरीके से ठीक है बच्चो ऐसे इस पर कैसा charge आगया positive इस पर कैसा charge होता है oxygen पर negative charge इस पर positive charge इस पर positive charge तो यह positive के साथ जब जूड़ागा तो इसका यह charge कैसा हो गया खतम हो गया जूड़ती ठीक है और यह electron यहाँ shift होगे तो इस पर charge कैसा है negative negative charge आया इस पर positive है यह जैसे यहाँ से रिमूव होगा यह oxygen इस पर positive charge आगया था है जोड़ने की वज़े से जैसे इसके sharing के electron अपनी और shift करागा और यह यहाँ अपनी sharing के electron shift कर रहा तो इस पर negative तो यह hydrogen इसके साथ इस तरीके से attach हो जागी, यह से लपक लेगा, ठीक है, तो यह condition हो जा, यह condition अभी पूरी नहीं होई, ठीक है, यह क्या है, यह oxygen hydrogen से क्या करेगी, बच्चो, तो electron अपनी और shift करेगी, और जब electron अपनी और shift करेगी, यहाँ पे इस तरीके से, तो double bond बनागा, यह इस तरीके से अपनी और attract करेगा, तो इस पर positive charge आओगा, फिर केता है, फिर से positive charge आने की वज़े से nitrogen पर negative charge है, यह से अपनी और attract कर लेगा, तो इनका bond तो break होई गाया है, तो यह बनागा बच्चो, O double bond C double bond O, यह कहां से आया बच्चो, क्योंकि इसके sharing के electron कहां से होगे, oxygen और carbon के बीच shift होगे, ठीक है, यह bond break होण लग रहा, तो deficiency आगे थी, उस कमी को, यह इनके बीच का जो bond है, वो पूरा करागा, तो double bond बन गया है, नहीं बन गया, और यह बन जाता है, सिद्धा idolasis लिखके ही लिख दिया जा, तो आप exam में idolasis लिखके है, यह final product लिख सकते हो, ठीक है, आप सभी बच्चे देख लो, किस तरीके से reaction हुई, हमने क्या लिया, इसमें Mites लिया, potassium hydroxide से जब reaction कराई, तो OH negative, इसके साथ H positive nitrogen, क्योंकि यह more acidic है, यह वाला nitrogen, ठ हो जैसे, तो इसके sharing के electron का हां सिफ्ट हो जागे, इस nitrogen पर, तो H positive release होगा, तो यह water के रूप में separate हो गया, उसके बाद हमने यह ब्रोमीन की reaction कराई, जब ब्रोमीन पर आपस में, अगर sharing के electron इदर सिफ्ट हो, इस पर negative charge इस पर positive हो, इस पर negative बात तो एक ही है, ठीक है, तो य इसके साथ attach हो गया, यह हो गया, और जो positive chart था हो, अपने साथ negative ब्रोमीन को ले गया, यह by product है, यह आप लिखना चाहो लिख लिए, नहीं तो इनकी कोई जरूरत नहीं होती, लेकिन मैं आपको सारा का सारा ही बता दिया, किस तरीके से होता है यह, उसके बाद फिर आपने potassium iodide का molecule ले लिया, इसमें, आपने देख्या, इसमें चार molecule यूज किया जाते हैं, potassium iodide की, यहाँ देख लो, तो इसमें से water का फिर separation हो गया, दो molecule बाहर होई गे, water के, ठीक है, और इसमें फिर क्या होगा, इसमें rearrangement होता है, यानि फिर से पुनर विवस्थित होता है, खुद ठीक है, इस carbon oil की वज़े से हमने कहाने, इसका acidic nature बहुत जाद होता है, तो इस पर से दूसरी hydrogen भी होरी मोह हो जा, ठीक, water के रूप में बाहर चली जा, और rearrangement होने की वज़े से, यह product form होता है, यह product form होने के बाद, फिर हम इसका hydrolysis कर दें, hydrolysis यानि reaction with water, तो जो water का molecule है, carbon से attach होता है, carbon क्या है, इस पर deficiency रहे, electron की, आप देखो, इसके दुननों तरफ क्या है, electron negative atom है, तो nitrogen क्या करागा, उसके sharing के electron अपनी और shift करागा, तो इस में deficiency आओगी, deficiency आओगी, तो negative charge रहे, वो इसके साथ attach होगा, attach हो, तो इस पर कैसा charge होगा positive, क्योंकि इसकी 3 valency होनी सकत positive charge क्यारी कर रहा, तो इसके कमी करने के लिए positive charge, जो deficience हो रहे है, अपनी कमी पूरी करने के लिए, hydrogen और oxygen के बीच के electron अपनी और shift करे, यह positive जब यहां से release on लगया, तो negative charge के और दोड़े, nitrogen के साथ यह जोड़गी, ठीक है, फिर यह OH बचा, same process दोबारा से होता है, ठीक है, इसके sharing के electron, इस carbon और oxygen के बीच shift हो जा, और यह bond जब पहले से weak हो गया था, इनके nitrogen और carbon के और weak हो जा, तो इस अपनी और nitrogen shift करे, उस पर negative charge आवे, तो positive फिर से nitrogen के साथ attach हो जा, तो most important reaction है, बच्चो, आप इसे अच्छी तरीके से screenshot ले ले, हमने maximum आपको देने की कोशिस करी, सबी बच्चे से note कर ले, reduction of amide, तो बच्चो जो ये वाला part है, next reduction of amide, ये बिलकुल opman, जो reaction आप ने करी, उससे अलग है, उसके साथ नहीं करना, अगर, इसमें अगर कोई समानता होगी, तो वो सिर्फ होगी, amides की, इसमें हम क्या है, reduction करेंगे, amide, चे वो 1 degree हो, चे वो 2 degree हो, 3 degree हो, ठीक है, तो उससे 1 degree, 2 degree, 3 degree, amide prepared किये जा सकें, इसमें जो reagent है, reagent आप इसमें अगर देख लो, इसमें reagent है, lithium, aluminium, hydride, जो सबसे अच्छा reducing agent होता है, बच्चो, और उसका solution होगा, ethral, ठीक है, और उसके बाद, हम इसमें क्या करेंगे, hydrolysis, secondary step में, तो इस अभी बच्चे note कर लिए, reagent के आइसमें, lithium, aluminium, hydride, का ethral solution होगा, और second step में, हम hydrolysis करेंगे, ठीक है बच्चो, तो यहां दिख्चा एक्जाम्पल, R, C, O, N, H2, पलस, एरो पे लिख देंगे, हम lithium, aluminium, hydride, ethral solution है, ठीक है, और second है, मैं हम hydrolysis कर देंगे, तो सभी बच्चे ध्यान दो, 1 degree amide लिया, हमने, यह आसानी reaction है, ठीक है, तो क्या बणागा, बच्चो, R, C, H2, N, H2, अभी आपने होपमेन reaction में देख्या, कि यहां से एक carbon less होता है, लेकिन इसमें जब हम reduction करेंगे, इसमें कोई carbon, कोई degradation नहीं होगा, इस चीज का आप ध्यान रखोगे, आप side product लिखना चाहू लिख लिए, नहीं तो इसकी कोई जरूरत नहीं है, तो जब हम इसका reduction करते हैं, तो इस तरीके से आपको primary amines मिल जाएगी, 1 degree amines, सभी बच्चे ध्यान दे, आप by product लिखना चाहू लिख लिए, नहीं तो कोई जरूरत नहीं, एक्जांपल देख ले, CH3, CO NH2, एथेनामाइड हमने ले लिया, ठीक है, एथेनामाइड ले लिया, और इसका reduction किया, हमने lithium, aluminium, hydride, ethereal solution है, ठीक है, और followed by hydrolysis, तो क्या बन जागा, CH3, CH2, NH2, ठीक है, देखो कितनी आसान reaction है, पलस H2, ठीक, तो इसमें क्या है, एथेनामाइड फोम हो गया, सभी बच्चे स्क्रीन सोट ले ले, अब नेक्स्ट है, बेंजमाइड के साथ भी देख लो आफ, C6, H5, CO, NH2, यह आपका है, बेंजमाइड, ठीक है, तो इसमें क्या बनाएगा, C6, H5, CH2, NH2, बड़ ध्यान दे बच्चो, इसमें आपकी, एनिलीन नी बनी, इसमें बेंजाइल एमाइड बनी, ठीक है बच्चो, क्या बनी इसमें, बेंजाइल एमाइड, क्योंकि यहां एक कार्बन मुझूद है, वो भी रिड्यूस होता है, जबकि, होपमेन में बनती है एनिलीन, इस चीज का आप ध्यान दे, सभी बच्चे, कभी पेपर में इसमें बना के आजाएं, इसमें जो कार्बन है, वो रिड्यूस होता है, बेंजाइल एमाइड बनागा इसमें, सभी बच्चे स्क्रीन सोट ले लें, यह तो था वन डिगरी का, आपका सेलेबस में भी वन डिगरी है, लेकिन अगर आप टू डिगरी भी बनाना चाहें, तो टू डिगरी का भी इसमें, रिडक्शन पॉसेबिल है, तो टू डिगरी एमाइड नहीं, फो मोगी इसमें में आपको बता दू, ठीक है, अगर आप टू डिगरी लेना चाहते हो, तो टू डिगरी भी आप ले सकते हो, जैसे सी एस थरी, सी ओ, एनेज, सी एस थरी, ठीक है बच्चो, यह आपका टू डिगरी है, एन मिथाइल, एसिटेमाइड, एसिटेमाइड, एन मिथाइल यह रहा, और यह क्या हो जगा, एसिटेमाइड, तो लीथियम, ऐलूमेनियम, हाइडराइड, सेम प्रोसिस है, आसानी से बनाया जा सकता है, और आइडोलेसिस कर देंगे ठीक तो क्या बनागा CS3 CH2 CS3 तो आपने देख़्या इसमें 2 डिगरी लेकर 2 डिगरी माइन से आम इसमें क्या कर सकते हैं फॉम कर सकते हैं तो इस तरीके से सबी बच्चे तयार कर लें इसे ठीक है बच्चू तो ये आज के लिए इतना ही अच्छी तरीके से सब तयार कर लें